हेलो दोस्तों, Y Express यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर के बारे में। दोस्तों नदी कई राज्य से होकर निकलता है, कई ज़िला से होकर निकलता है, कई शहर से होकर निकलता है, यानी बहुत सारे नगर से होकर निकलता है। लेकिन हम लोग बात करेंगे प्रमुख नगर के बारे में, जो शहर बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है उसके बारे में कि वो कौन सा नदी पर बसा हुआ है। और ये हम लोग बात करेंगे भारत के बारे में, ठीक है। भारत के जो नदियां हैं उनके बगल में जो है कौन सा प्रमुख शहर बसा हुआ है। तो चलिए दोस्तों, जो कि रेलवे ग्रुप डी में इससे क्वेश्चंस लगातार पूछे जा रहे हैं और उम्मीद है कि आगे भी पूछे जाएंगे, तो इसलिए यह टॉपिक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। लेकिन फ़िलहाल अभी रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है और उसमें ये पूछा ही पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, आगरा जो है बहुत ही ज़्यादा फेमस शहर है, जो कि ताजमहल के लिए प्रसिद्ध है। वो कहाँ, किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है आगरा, जो कि कहाँ है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। उसी तरह अगर बात करें बद्रीनाथ, तो वो अलकनंदा नदी के किनारे बसा हुआ है बद्रीनाथ, ठीक है। और बद्रीनाथ किस राज्य में आता है? तो वो आता है दोस्तों उत्तराखंड में, उत्तराखंड में, ठीक है। अलकनंदा जो नदी है उसके किनारे बद्रीनाथ शहर बसा हुआ है, जो कि बद्रीनाथ कहाँ आता है? उत्तराखंड में। नीचे देखेंगे दोस्तों तो इलाहाबाद है। इलाहाबाद भी हम लोग जानते हैं कि गंगा और यमुना दोनों नदी के किनारे इलाहाबाद शहर बसा हुआ है। इलाहाबाद को ही अभी हम लोग प्रयागराज बोलते हैं। तो इलाहाबाद कहाँ आ जाता है? ये आपका यूपी में आ जाता है, उत्तर प्रदेश में आ जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे दिल्ली दोस्तों, तो दिल्ली हम लोग जानते हैं कि यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। फिरोजपुर, फिरोजपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो सतलज नदी के किनारे बसा हुआ है। और फिरोजपुर किस राज्य में आता है? तो वो वो पंजाब राज्य में आता है, ठीक है। फिरोजपुर पंजाब राज्य में आता है। हमने आपको बताया था सतलज हो, झेलम हो, रावी नदी, ये सब नदी जो है ऊपर में बहता है। इसके ऊपर हमने वीडियो बनाया था इन सारे नदियों के ऊपर बारे में, जो कि कहाँ बहता है, ये पंजाब या फिर जम्मू कश्मीर, और ये सारी नदियाँ पाकिस्तान चली जाती है, ठीक है। तो फिरोजपुर पंजाब में है दोस्तों, और किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो सतलज नदी। उसी तरह अगर हम बात करें हरिद्वार, तो हरिद्वार फेमस है दोस्तों, वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है और हरिद्वार उत्तराखंड में आता है, ठीक है, उत्तराखंड में। कानपुर, ये भी गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, और ये भी, ये कहाँ आता है कानपुर? ये यूपी में, ठीक है, यूपी में है कानपुर।
पटना दोस्तों जो कि बिहार में है, पटना किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, गंगा नदी के किनारे। उसी तरह अगर हम बात करें श्रीनगर, श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो झेलम नदी। हमने आपको बताया था झेलम, सतलज, रावी, ये सब जो है ऊपर में ही बहता है, यानी जम्मू कश्मीर, पंजाब, ठीक है, इन सब में बहता है ये नदियाँ। तो श्रीनगर जम्मू कश्मीर का ही एक बहुत ही प्यारा शहर है और ये झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों सूरत की। सूरत जो है किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है सूरत, ठीक है, जो कि सूरत कहाँ, किस राज्य में है? तो गुजरात में है, ठीक है, ये कहाँ है? गुजरात में है। उसी तरह बात करें दोस्तों विजयवाड़ा बहुत ही फेमस शहर है और वो कृष्णा नदी पर बसा हुआ है। विजयवाड़ा समझिए दोस्तों ये आंध्र प्रदेश में है। कहाँ है? ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है, आंध्र प्रदेश राज्य में विजयवाड़ा है, एक शहर है जो कि कृष्णा नदी के किनारे बसा हुआ है। बात करते हैं दोस्तों उज्जैन। उज्जैन जो कि कहाँ, किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है और ये सिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। अयोध्या, अयोध्या दोस्तों ये यूपी में है और ये सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है। उसी तरह बात करें दोस्तों कोलकाता, तो कोलकाता हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है और हुगली नदी गंगा नदी का ही क्या है, एक भाग है, ठीक है दोस्तों। तो कोलकाता हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है जो कि पश्चिम बंगाल में है। जबलपुर, जबलपुर मध्य प्रदेश में है दोस्तों, जो कि नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। उसी तरह अगर हम बात करें लखनऊ, लखनऊ जो कि यूपी में है और गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। गुवाहाटी, गुवाहाटी ब्रह्मपुत्रा नदी, ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। ये कहाँ है दोस्तों? ये असम में है, ठीक है, असम राज्य में है। कोटा की बात करें तो कोटा चंबल नदी, चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है कोटा शहर। कोटा शहर कहाँ आता है? तो राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में। नासिक, नासिक जो कि गोदावरी नदी के किनारे बसा हुआ है और नासिक कहाँ आता है? तो महाराष्ट्र में आता है, ठीक है। श्रीरंगपट्टनम जो कि कावेरी नदी के किनारे बसा हुआ है और श्रीरंगपट्टनम जो है कर्नाटक राज्य में आता है, ठीक है। उसी तरह अगर हम लोग वाराणसी के बारे में बात करें तो वाराणसी भी गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है जो कि उत्तर प्रदेश में है, वाराणसी उत्तर प्रदेश। हैदराबाद जो कि मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है और हैदराबाद जो है ये तेलंगाना, तेलंगाना राज्य में आता है, ठीक है।
मथुरा जो कि यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। मथुरा कहाँ बसा हुआ है? यमुना नदी के किनारे। और जो कहाँ आता है? यूपी, मथुरा यूपी में। अहमदाबाद साबरमती, साबरमती के किनारे बसा हुआ है अहमदाबाद, अहमदाबाद गुजरात में है, ठीक है। सूरत ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है सूरत, ये हमने आपको बताया था। और सूरत जो है आपका <clears throat> सूरत के बारे में हमने आपको बताया था, ठीक है। कटक महानदी के किनारे बसा हुआ है कटक, कटक जो कि कहाँ आता है? उड़ीसा राज्य में आता है। डिब्रूगढ़ जो ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे बसा हुआ है और ये डिब्रूगढ़ असम में आता है, ठीक है, डिब्रूगढ़ असम में आता है। जमशेदपुर स्वर्णरेखा नदी के किनारे बसा हुआ है जमशेदपुर, और जमशेदपुर कहाँ है? तो ये झारखंड। बरेली, बरेली जो है रामगंगा नदी के किनारे बसा हुआ है और बरेली जो है उत्तर प्रदेश में है, ठीक है दोस्तों। तो ये सारे नदियाँ था, नदियों के किनारे बसा प्रमुख नगर था जो कि फेमस शहर है। और हमने आपको ये भी बताया है कि कौन सा जो शहर है किस राज्य के अंतर्गत आता है। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।